नमस्कार, बहुत स्वागत आपका। आप देख रहे हैं The News और आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। Mamata Banerjee और pm modi की बात करेंगे। क्यों? क्योंकि देखिए आज pm modi ने अपने दसवें स्वतंत्रता दिवस को मनाया है एज अ प्राइम मिनिस्टर, और वहां पर उन्होंने लाल किले के प्राचीर से झंडा फहराया और पूरा का पूरा उनका 90 मिनट का भाषण देश के युवाओं में, देश के बुजुर्गों में, देश के नौजवानों में और देश की महिलाओं में जोश भर देने वाला था। Mamata Banerjee पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री, जिनसे राज्य में हिंसा संभल नहीं रही है, जनता नाराज है, जनता लगातार पोस्ट करती है कि नाराजगी इतनी ज्यादा हो गई है कि अब राज्य में यह सरकार नहीं चाहिए। Mamata Banerjee ने बीते दिन यानी 14 अगस्त को बंगाल से देखिए क्या कह दिया है। प्रधानमंत्री का कल का स्वतंत्रता दिवस वो आखिरी होगा, यानी कि प्रधानमंत्री लाल किले से अपने आखिरी झंडे को फहराएंगे। ये देखिए मानसिकता। और आज देश आजादी का जश्न में डूबा हुआ है, पूरा देश आज हमारे नौजवानों को याद कर रहा है जो शहीद हुए, आज जिसकी वजह से आज हम स्वतंत्र हैं उसको नमन कर रहा है। और पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री दर्शकों राजनीति पर उतर आई हैं। कल ये क्या कहने की जरूरत थी कि प्रधानमंत्री का आखिरी भाषण होगा, वो यही नहीं रुकी Mamata Banerjee. Mamata Banerjee ने यह तक कह दिया कि अब आने वाले छह महीने में इंडिया गठबंधन जो कि I N D I A है वो इस बार BJP को उखाड़ फेंकेगी और छह महीने बाद इंडिया गठबंधन संसदीय चुनाव जीतेगा। इस वक्त की ब्रेकिंग News, ये बड़ा ऐलान Mamata Banerjee का। और आज प्रधानमंत्री का वो जश्न भरा और ये कह लीजिए ऊर्जावान भाषण जिसको देश गर्व से सुन रहा था। अब जरा आप, मैं चाहूंगी कमेंट कीजिए, क्या वाकई आपको भी लगता है कि प्रधानमंत्री का ये आखिरी भाषण होगा? आपको मैं प्रधानमंत्री की आज मुख्य बातों को भी बताऊंगी कि किस तरीके से उन्होंने देश के हर कोने-कोने की समस्याओं को लाल किले के मंच से रखा है। और यही नहीं, झंडा फहराने के बाद प्रधानमंत्री ने देश में जितनी आर्थिक समस्याएं हैं या देश में जितना विकास हुआ है, देश ऊंचाइयों को छू रहा है, देश आज शिखर पर मौजूद है, उसका भी उल्लेख किया है। अब मैं आपको बता दूं, Mamata ही नहीं, Congress पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अभी-अभी बने हैं kharge जी, mallikarjun kharge की सीट खाली रही। mallikarjun kharge ने लाल किले के आयोजन पर अपनी हिस्सेदारी व्यक्त नहीं की। और देखिए, एक तरफ राजनीति अपनी जगह है, लेकिन देखिए इन्होंने स्वतंत्रता दिवस पर भी राजनीति करके देश की जनता को निराश कर दिया। और ये कहा जा रहा है कि यही सब रवैया, यही सब लक्षण विपक्ष के, जो इस बार भी विपक्ष को करारी हार देगी। ये मैं नहीं कह रही हूं, ये जनता कह रही है, बेहद नाराज है। एक तो Mamata Banerjee देखिए एक दिन भी चुप नहीं रह सकती हैं। Mamata Banerjee को रोज भाषण देना है, अच्छी बात है, भाषण दीजिए, रोज किसको टारगेट करना है? BJP को। अब मैं आपको आगे बढ़ती हूं, किस तरीके से उन्होंने और बातें कही है। देखिए, खेला होबे खेला होबे, ये बंगाल में आम बात है और बंगाल ही नहीं, Mamata Banerjee के मुंह से जब से ये शब्द निकले हैं, देखिए यहां भी एक बार फिर से जिक्र कर दिया। कह रही हैं कि लोकसभा चुनाव में खेला होबे, क्या खेला होबे? तो खेला ये होबे कि सत्तारूढ़ जो दल है TMC, वो चुनाव प्रचार का ऐलान कर चुकी है और ऐसे में पूरे राज्य से, केवल बंगाल से नहीं, हर राज्य से BJP का सफाया कर देगी। पता नहीं Mamata Banerjee को इतनी जल्दबाजी किस बात की है। इतनी जल्दबाजी तो Congress पार्टी को भी नहीं है। Mamata Banerjee को अभी चार दिन पहले, मुझे याद है, चार दिन पहले भी एक कार्यक्रम को संबोधित कर रही थी और फिर कह दिया कि BJP को उखाड़ फेंकेंगे, केवल हमारी यही मंशा है। और देखिए, एक तो Congress पार्टी से जम नहीं रही है, Congress पार्टी से इनकी तालमेल बैठ नहीं पा रही है, लेकिन इनको BJP को साफ करना है। अरे पहले गठबंधन तो जोड़ लीजिए, ये जनता कह रही है आपसे Mamata दीदी। और देखिए यहां पर मैं आपको बता दूं, इन्होंने कहा है कि हम चाहते हैं बंगाल कुर्सी नहीं चाहता। ये Mamata Banerjee ने हुंकार भरी कल चौदह अगस्त को, और देखिए कहा कि बंगाल कुर्सी नहीं चाहता है, ये BJP सरकार को उखाड़ फेंकना चाहता है, यानी कि BJP काम कर रही है, ऐसा BJP नेताओं का कहना है, जनता का कहना है कि BJP काम कर रही है और शायद इसी वजह से Mamata को BJP आंखों में नहीं जच रही है। इंडिया गठबंधन पूरे देश में BJP को खत्म कर देगी, पश्चिम बंगाल में TMC निर्णायक भूमिका निभाएगी और BJP को परास्त करने का एक संकल्प लेगी। आगे मैं आपको बता दूं, उन्होंने कहा कि कितनी भ्रष्टाचार BJP सरकार में हो गए, चाहे देखिए पुरानी मुद्दे पर आ गए जिसमें राहुल गांधी सुप्रीम कोर्ट से फटकार सुन चुके हैं, राफेल राफेल पर Mamata Banerjee आ गई और उन्होंने कहा कि दो हजार रुपए का भी जो इन्होंने बाजारों से गायब करा दिया उस पर ये फेल साबित हुए हैं, ये तमाम पार्टी भ्रष्टाचार करती है, कौन? BJP. अब मैं आऊंगी प्रधानमंत्री के आज के भाषण से। देखिए Mamata Banerjee जैसे राजनेताओं को प्रधानमंत्री ने बिना टारगेट किए चुप करा दिया, सन करा दिया और जनता तालियां बजाती रही, अपने घरों में टीवी पर प्रधानमंत्री को देखकर खुश होती रही। प्रधानमंत्री ने आज कहा कि इस इसी लाल किले के प्राचीर से अगले साल भी आऊंगा। देखिए कितना ज्यादा कॉन्फिडेंस आप कह लीजिए, और ये कह लीजिए कि देश को ऊंचा करते हुए प्रधानमंत्री ने जो भूमिका निभाई है, देश के चप्पे चप्पे पर परिस्थितियों को उखाड़ कर रख दिया है और जिस तरीके से समस्याओं का समाधान करा है, वाकई ऐसा लगता है कि जनता भी सहमत है, अगले साल प्रधानमंत्री ही आने वाले हैं। मतलब क्या, लोकसभा चुनाव एक बार फिर से BJP जीतेगी और इसी लाल किले के प्राचीर से प्रधानमंत्री ही झंडा फहराते हुए नजर आएंगे। आगे मैं आपको बता दूं, इन्होंने मणिपुर का जिक्र किया, और ममता जैसी राजनेताओं को चुप कराने के लिए कहा, इसी साल लाल किले से झंडा फहराऊंगा क्योंकि जनता को स्थिर सरकार चाहिए। पिछले 20 सालों में जो अस्थिरता फैली है, आज वाकई देश में एक स्थिर स्थिति बन रही है और इसी स्थित सरकार के लिए अगले साल में इसी लाल किले से झंडा फहराऊंगा। मेरा आप सब जनता से वादा है। इसके साथ मैं दर्शकों को बता दूं, आज प्रधानमंत्री ने एक शब्द को बिल्कुल बदल कर रख दिया। उन्होंने आज ये नहीं कहा मेरे प्यारे देशवासियों, उन्होंने कहा मेरे प्यारे परिवारजनों, आप सबको मैं संबोधित करता हूं और वीर जवानों को याद करता हूं। आगे मैं आपको बता दूं, उन्होंने कहा पिछले 10 सालों में काम हुआ है और 10 सालों में 1000 साल का सपना संजो ये सरकार निरंतर कार्य कर रही है। हमारे हजार साल का सपना अवश्य पूरा होगा। तो भविष्य का रोड मैप दर्शकों प्रधानमंत्री बनाते हुए नजर आए हैं और पूरी विपक्ष पार्टी सन है। mallikarjun kharge का ना जाना, झंडा फहराने से पहले Mamata Banerjee की यहां पर जो मानसिकता है वो दिखाना कि कल प्रधानमंत्री का आखिरी भाषण होगा, कल प्रधानमंत्री का आखिरी झंडा फहराना होगा। तो देखिए दर्शकों, ये दिखा रहा है कि विपक्ष वाकई बौखलाहट में है और लगातार कल भी BJP सांसदों ने कहा कि विपक्ष की बौखलाहट है, साक्षी महाराज ने कहा। और देखिए समय का पहिया घूम रहा है, लगातार लोकसभा चुनाव की तैयारियां तेज हो रही हैं। BJP अपने गुजरात मॉडल को लेकर हर राज्य में तैयारी करने पर उत्सुक दिखाई दे रही है, जहां पर केंद्रीय मंत्री Amit Shah लगातार अपने अपने सांसदों को, BJP के तमाम मिनिस्टर्स को ये एक दिशा प्रदान करते हुए मोदी सरकार में दिखाई दे रहे हैं। आगे मैं आपको बता दूं थोड़ी और बातें दिलचस्प प्रधानमंत्री की। प्रधानमंत्री ने आज लाल किले से मणिपुर का जिक्र किया और उन्होंने कहा मणिपुर में हमारे परिवारों ने, भारत की जनता ने जो दृश्य देखा है उन सबको ठीक करने की सरकार मजबूती से दिशा निर्देश दे रही है और मणिपुर की जो समस्या है वो धीरे धीरे हम उसका समाधान कर रहे हैं। इसके साथ मैं आपको बता दूं जो आपदा लगातार आ रही है, देखिए अभी उत्तराखंड में आपदा आई, अभी शिमला में भी जिस तरीके से स्थिति बनी हुई है और ये अभी हाल की ही खबरों को भी प्रधानमंत्री ने प्रकाशित करा और कहा कि जिस तरीके से मैं उन सभी परिवार वालों के लिए संवेदना व्यक्त करता, प्राकृतिक आपदाओं से जूझ रहे हैं। आगे मैं आपको बता दूं, प्रधानमंत्री ने देखिए इशारों में दर्शकों ये कह दिया है कि पूर्ण बहुमत से 24 में BJP वापसी करने वाली है और अगर कर गई तो इतिहास के स्वर्णिम कालों में ये अक्षरों में ये लगातार मिट अमिट शब्द हो जाएंगे कि BJP ने पूर्ण बहुमत से तीसरी बार सरकार बनाया और केंद्र में लौटी है। आगे मैं आपको बता दूं, उन्होंने कहा, देखिए सबसे खास बात तो मेरे प्यारे देशवासियों का जिक्र हो रहा है कि प्रधानमंत्री ने देशवासी नहीं कहा, आज कहा है मेरे प्यारे परिवारजन। आगे मैं आपको बता दूं, उन्होंने कहा कि आज इतना बड़ा देश मेरा, हमारा, आप सभी का 140 करोड़ जनता की मदद से हो रहा है, जो लगातार जीडीपी ग्रोथ करवाने के लिए अग्रसर है। यानी भारत की हर एक जनता शुभकामना देने योग्य है। आज भारत विराट हो रहा है, भारत समृद्ध हो रहा है। आने वाले दस सालों में भी ये पूरी की पूरी भारत की जो परिस्थिति है वो बदल जाएगी, देश से गरीबी मिटेगी, सबका साथ, सबका विश्वास और सबका समाधान। इसी सरकार के जो चक्र में, कालखंड में लगातार ये बातें प्रधानमंत्री दोहराते हैं, इसको साबित करते हुए केंद्र की सरकार दिखाई दे रही है। अंतिम बात मैं आपको बता दूं, उन्होंने कह दिया हम राज्य सरकार मिलकर देश के हर कोने से संकट को मिटाएंगे, संकट से निपटेंगे, प्रगति के रास्ते पर आगे बढ़ेंगे। इसके साथ साथ सभी बातों का जिक्र करते हुए प्रधानमंत्री ने अपने भाषण को समाप्त किया। तो देखिए, ये खबर इसलिए महत्वपूर्ण है, कल Mamata Banerjee ने तंज कसा लाल किले से आखिरी भाषण, और आप बताइए मुझे, जिस तरीके से आज ऊर्जावान प्रधानमंत्री Narendra Modi का भाषण रहा है, क्या आपको लगता है वाकई देश समृद्ध हो रहा है और देश ऊंचाइयों को छू रहा है, देश आज विकास की लगातार गाथा लिख रहा है? और इधर इन राजनेताओं की मानसिकता पर आपकी जो भी राय जरूर रखें कि कल प्रधानमंत्री का आखिरी भाषण और विपक्ष के नेता रहे, राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे mallikarjun kharge का लाल किला के प्रोग्राम में नहीं जाना और इस तरीके से बॉयकॉट करना यह दिखा रहा है कि ये स्वतंत्रता दिवस पर भी राजनीति के लिए उतर आए हैं। जो भी आपकी राय जरूर रखें। बहुत शुक्रिया।